पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईयों को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पासकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशिफल मेश राशी आर्थिक शुत्र में किये गए प्रयासों में सफलता प्राप्त होने के योग बनेंगे धन के लेंदें में साबधानी रखें नवीन संपत्ती के क्रय के लिए प्रयासरत रहेंगे उपाई आज आप एक बार स्वें को लकडी के कोईले से तौल कर तुलादान उसी नदी या नहर के पानी में बहाएं व्रिशप राशी व्यापार में समय बद्य तरीकी से कारे करें अच्छा लाब होने के संकेत मिल रहे हैं आर्थिक शेत्र में सुधार होगा नए स्कुरोतों से लाब की संभावना रहेगी उपाय शुक्र यंत्र की गुलाब से पूजा करें मिश्टी का भोग लगाएं मिथुन राशी व्यापार में साजेदारी के साथ मिलकर कारे करने से विशेश लाब होगा आमदनी बढ़ने से जमा पूंजी में व्रिध्धी होगी धन की आमदनी तो बनी रहेगी परन्तु धर्म की बचत कम होगी उपाय ओम नमश्रिवाय मंत्र की माला करें करक राशी व्यापार में लेंदेन करते समय साब्धानी बढ़तें व्यापारिक समस्याओं को अधिक बढ़ने ना दें अपने व्यापार पर ध्यानते उपाई आज दूद दही चावल शक्कर आदी सफेद वस्तू का ब्राह्मन को ध्यानते सिंग राशी वस्त्र आभूशन खरीदने पर अधिक ध्यान रहेगा जिस पर जमापूंजी अधिक खर्च हो सकती है किसी मांगलिक कारक्रम के संपन होने के योग है उपाई आज सूखा नारियल सर के उपर से तीन बार घुमा कर जल में प्रबाहित करें कन्या राशी आर्थिक मामलों में धीरे धीरे प्रगती होगी धन की लेंदेन में साबधानी बढ़ते नई संपत्ती खरीदने की दिशा में प्रयासरत रहेंगे उपाई आज मंगल स्तुरूत का पाट करें हनुमान जी को चूलह चड़ाएं बूंदी का भोग लगाएं तुला राशी व्यापार में आपको वर्षो पुराना रुका हुआ धन मिल सकता है अपनी निजी परस्तित्यों को ध्यान में रख कर पूंजी निवेश करें किसी के दबाव आदी में ना आएं उपाई मंदर में बेसन के लड़ू दान करें मंदर के मुखिद्वार पर माथा टेके व्यापार में लाब भूने से व्रिद्धी होगी किसी प्रियरजन से कीम्ती उपुहार मिल सकता है धन के लेंदेन में साबधानी बढ़तें दियाग्या धन वापस मिल सकता है अच्छबा श्री हन्मान जी को भुड और चने का भोग लगाएं धनू राशी कारे पूरे होने के संबंद में शुप संकीत प्राप्थ होंगे आए के कुछ नई स्तुरोध ही मिलेंगे परिवार में किसी प्रियरजन से धन अत्वा पुरसकार मिल सकता है उपाई आच्छी गनेजी को धनिया चड़ाएं और थोड़ा सा प्रसात के रूप में खा कर जाएं मकर राशी व्यापार में पुराना उधार चुकाने में सफल होंगे धन, भूमी, वाहन, भौत एक सुक सुविधा की प्राप्थी के लिए ये समय उप्योगत है आर्थिक शेत्र में समान रूप से लाब होने की संभावना रहेगी संपत्ती, संबंधी, विवादों में ना फसे किसी मित्र से आर्थिक मदद लेने में सफल होंगे उपाई, आजशनी मंदर में कडवे तेल का दान करें किसी गरीब व्यक्ति को भोजन कराएं मीन राशी, कोई कीमती वस्तू अत्वा गुम हुई वस्तू पुना मिल सकती है धन, भूमी, वाहन और भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति के लिए आज का समय उप्योगत है आर्थिक मामलों में किये गये प्रयास सफल होंगे उपाई, हल्दी की माला पर ब्रेस्पती मंतर का जाप पाँच माला करें, किसी व्रद्य ब्रामन को चने की दाल, दक्षिना सहित, पीले कपड़े में रख कर दें जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दन्चारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं से न्यूस भारत के साथ हर कबर आपके साथ आपके हाथ